मुझा देखो बारिश क्या पढ़ रही है जबर्दस और हम यहाँ बैड़ गए गर्मी देने आसी चार रही है और यह मैं कौन सा है और शलवार कौन सा है असलामों अलेकुम माय यूटुब फैमली वल्कम बैक टो आवर न्यू व्लोग उमीद है आप सब ठीक होंगे अच्छे से होंगे और अपने चाहने वालों के साथ होंगे तो टाइटल और थमनल से आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि आज क्या है गर्पे तो जी हाँ बिल्कुल आज गर्पे है एद साल एक छोटा सा गैट टोगेदर है जिसकी यह सब तैयारिया चल रही है तो मैं बता देती हूँ जिन लोगों ने हमारी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है और जो जो नए है तो प्लीज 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 चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा आप व्लाग को फुल देखते हो और फिर सबस्क्राइब करना बूल जाते हो आपका एक-एक सबस्क्राइब हमारे लिए बहुत माने रखता है प्लीज सपोर्ट अस्सलाम अलेकूं वाराहमतलाहँ अबराद ठीक हैसल पूश मखला होता है में येश सबस्क्राइब कर देखते हैं में येश सबस्क्राइब कर देखते हैं में येश सबस्क्राइब मेरी जाँ चलो यहां से ना बारिश भी हो गई सिटार्ट अकल नहीं गाड़ी बंद किया है गाड़ी किया है अंकल ने बंद देखो ये का मानेगा मैं देखोंगी ये कैसे निकालेगा इसको बिसमिल्ला हमने ना एक बार मुर्गया लाई थी इसमें रखने के लिए मैं आपको वो दिखाऊंगी कश्ण हम से पता है इन्होंने जह मुर्गया लाई पता है पिर इन्होंने क्या किया ये और गया यहां चैनले आ depends wprowad अधनल के शूर्च उटा मैं उब निउक कामें और अधनित मैं यहां है ना है यहां से इज़ यहां शेमीत पे ला रगा यां जिसके अधर वह आता है न कोछ वन चिकन्स को ले लिया वरना अच्छा था मुझे बहुत अच्छा लगा अच्छा खासा था बहुत अंदर से बड़ा फिर उनमें तब से नहीं लाया और ये देखो क्या हो गया है यहां पे बोलते हैं जब किसी गर में नहीं रहते है चाहे कितना भी अच्छा क्यों नहीं हो तो वो खंडर में तब दिल होता है वे सही ना हम देखो यहां पे ना हम खाना खाते थे आसे चार साल पहले हम यहां पे खाना खाते थे यह उपर है जब दूप होती थी तब हम यहां पे खाना खाते थे और ये मिटी का चूला मैंने एक बार बनाया था फिर इसके सालन भी पकाई थे एक दो ये वही है अरे बाबा यह उपर है एन नहीं आता है आपको चड़ना है आप मैं क्या करूं इसको बिसमिला पकड़ो मैं हाथ छोड़ो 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 हाँ छोड़ो हाँ देखा लगती है मैं जाओंगी वेवार नहीं में फिर से बोलेगा करो सारी पिएंगे मामो देगा शावारी अजिए चाट रहे वारिश बारिश क्या पढ़ रही है जबर रस और हम यहाँ बैड़ के गरमी देने और देखेंगे थोड़ा थोड़ा कूखाने को भी मत मिलेगा वह इखाएंगे वहां से बारिश है देखो बारिश के आप पड़ रही है और देखो फिरा कौन सा है और शलवार कौन सा है वो ना सारा गंदाल हो गया तथलारो तामन ले जो तुलान तुलान तो मैं गई थी अंकल के गर वीडियो को अपलोड करना था तो जो कल का व्लोग था उसी को अपलोड करना था तो पहले वो गई थी क्योंकि आप लोग उन तक व्लोग भी टाइम पे आना चाहिए ना इस से दिये कितना सुक्राज़ करना पड़ रहा है गर पे ना अभी वाइ नहीं है तो मैं पेटी हों पहले चाही मुझे बहुत ठान लग गई वैसे हमें कहां जाना है मासी आप चिकन और रोटियां जो थी न वो नेबर्स को देने जाना है यह मासी चाह रही है और यह मैं अभी तक ठाक रही थी ना बार इबर कम जो था ना पकड़ो मेरा भी ठेला खतम हो गया हम ने कितने खाई हम जिस गर में भी जाते हैं जिसके गर में भी यह आप्रिकॉर्स होते थे हम आँसे लाते थे कलमी ने यहां पर रख लिया था यह एलो वीरा प्लांट तो इसको लेते हैं पहले उपर देखते हैं ना यह बाहर मौसम खराब हो जाएगा इसको मैं लेती हूँ पहले उपर और मुझे लेनी है बैना जुलकर ने ने एक बाइट कर लिया फिर बोला मुझे नहीं खानी तो अब मैं इसको ना काम मिलाओंगी तो ये ना वो पुराना वाला अलोवेरा है जो मेरे पुराने सबस्क्राइबर है जो मेरे व्लॉग्स जेली देखते हैं उनको पता होगा ये मैंने कब माइके में लाया था और ये देखो माशाइलला से कितने कितने ब्रांचिस के निकल गए है और यह जो मेने पार्सन लाया था है तो यह देखो एभी थोड़ा ना गर से हम लाया नि तो बैग में छोड़ा अधर अधर हो गिया तो इसकी न는 एक दो यह ये ना पत्ते मुझे निकालने है तो किस लिए निकालने है तो वो मैं आप लोगों को बार में बोलूँगी मुझे यहां पर ट्रांस्पर करना है दूसरी जगा तो उससे क्या होगी इनमें न पॉलनेशन बढ़ती है अच्छे हो जाते है दो होने चाहिए तो यह एक ही है ब हमारना वह इसको काड़ देते हैं उपर से मेरे पास कोई सामान भी नहीं है जिसे में करूं ठीक तो मुझे ना या मिला तो यह एसे में खुल कर घूडीव फिन puppets कर दीना मैंने यह उसको में कॉलकर कर cats विर इसको निकालते है और है इसको भी बढ़ते है इसमें बहूत सक तो हो गिया है निकल ही नहीं रहा था अब देख लो कितनी महनत मुझे लगी इसको निकालें बड़ ये बिलकुल भी नहीं रिकल रहा था इसके रूट्स इतने श्रिंक हो गए थे जिसकी वज़ा से नहीं प्लांट अप मुर जा जाता क्योंकि रूट्स इसके अच्छे से प्लांट जिस निकलने लगते हैं इसलिए मुझे ये ट्रांसफर करना है अगर आपके पास भी कुछ ऐसा ही है जिसके रूट्स चोटे से गमले में श्रिंक हो गए है चोटे से पाट में श्रिंक हो गए है तो आप ये करो बहुत अच्छा होता है ये प्लांट्स के लिए इन्शालला में एक बड़ा सा भॉट लाओंगी जिसमें यह हुछ बार्योवे लोविरा के प्लांट्स में ढालूंगी फिर से ट्रालस पर करूंगी बड़े से पाट में हुआ है जो फूरट करेट होता है उस ही में ने रखे है तो पहले यहांपे मैंने कुछ गरेप्स क सीड रखे थे वह सारे गिर गए आपना पहले हैं पर काम करेंगे सारा साथ जो मिटी है यह उठाएंगे इसमें ना कुछ ग्रेपस की सीड भी सीड भी निकल गए वह भी इसी में डालेंगे जब उगेंगे तो साथ में वह भी उग जाएंगे और सफाई भी बहुत जरूरी ह है अगर आप कोई काम करो तो वहां पर क्लीन भी साथ में किया करो तो यहां पर मैंने एक बैनना लिया था ना तो देखो मैं इसका क्या करूं मैंने शॉट्स में देखे के ऐसे ना सीड जल्दी उग जाते हैं तो मैं ऐसे चुटे चुटे पीसिस कर रही हूं लकडी से इस बोला यह बीपी के लिए बैस्टे होते है यह ग्रेपस तो मैंने सुचा चलो देखते हैं गार पे उगेंगे या नहीं क्यूंकि हमारे पास एक ग्रेपस का प्लांट आरी है बट उसमें चोटे चोटे होते यह ना वो परपल कलर के ग्रेपस है जिनमें सीड भी होते हैं औ क्योंकि मुझे यह गार्डनिंग का बहुत ज्यादा शोक है तो यह देखो अब ना मैंने वो ली थी मार्चस की तीली और ग्रेपस के सीड़ को इसमें बंदर कर रही थी मिटी डाली उपर से यह देख लो अब ना में क्या करूंगी इसमें सा थोड़ा सा ना पानी जाना जाए तो अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब कीजिएगा मुझे ना आप लोगों के सपोर्ट की बहुत जरुत है आपको लगता है होगा कि एक सबस्क्राइब करने से क्या होगा आपके लिए तो कुछ